हेलो स्टूडेंट्स, आइए एक नज़र में क्वेश्चन नंबर थ्री एक बार देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री में थ्री पार्टनर्स हैं ए, बी और सी। इनके old Profit Sharing Ratio two to one दिए हुए हैं, that is two by five, two by five and one by five. ठीक है, अभी केस नंबर वन में कहा है कि if C acquires one by ten from A तो न्यू Profit Sharing Ratio क्या होंगे। मतलब सी जो है वो वन बाय टेन ए से ले रहा है, तो देखिए दो लोगों को पर इस पर इफेक्ट पड़ेगा, एक तो ए पर पड़ेगा और एक सी पर। बी का कोई रोल नहीं है, तो बी का रेशो जो है शेयर वो सेम रहेगा। आइए देखते हैं कैसे कैलकुलेट करेंगे। ए का ओल्ड रेशो था टू बाय फाइव, उसने सी को वन बाय टेन दिया तो माइनस कर देंगे वन बाय टेन। टू का अनचेंज था बी का टू बाय फाइव, देखिए हमने इसमें कुछ नहीं किया। और सी का जो रेशो था वो पहले देखिए वन बाय फाइव दिया हुआ था, अभी उसको वन बाय टेन और मिल गया तो दोनों ऐड हो जाएंगे और टोटल रेशो आ गया टू प्लस वन टेन। देखिए हमने एलसीएम लेकर के इसको सॉल्व कर लिया, तो ए का जो रेशो रहा वो रहा फोर, माइनस कर देते हैं इसको, फोर प्लस वन की जगह इसको माइनस वन कर दिए, फोर माइनस वन थ्री, क्योंकि माइनस हुआ है, three by ten, two by five और थ्री बाय टेन। देखिए ये इनके नए रेशो कैलकुलेट हो गए। अभी इनको रेशो नीचे लिख लीजिए आप, जो भी ये शेयर आया इनका ए बी सी का three by ten, two by five और थ्री बाय टेन, क्योंकि नीचे देखिए इक्वल नहीं है। अभी हम इसको एलसीएम लेकर के इसको सॉल्व करेंगे, इसका एलसीएम ले लिया और रेशो आ गए थ्री फोर थ्री। तो देखिए न्यू Profit Sharing Ratio इनके थ्री फोर थ्री से कैलकुलेट हो गए। यही देखिए आपकी बुक में आपको आंसर दिया हुआ है। ये तो था केस नंबर वन। अभी केस नंबर टू देखते हैं। केस नंबर टू में देखिए क्या कहा है। केस नंबर टू में कहा है कि if C acquires one by ten from A and B equally, कहा है कि अगर सी वन बाय टेन लेता है लेकिन इक्वली, अभी ए से या बी से नहीं ले रहा है, वो दोनों से ले रहा है इक्वली। ठीक है, इनके Profit Sharing Ratio ओल्ड वही थे two to one case number two में। अब देखते हैं चेंज कहाँ पड़ेगा। चेंज पड़ेगा अब ए और बी दोनों के शेयर चेंज हो जाएंगे क्योंकि दोनों से वो एक्वायर कर रहा है। तो ए से ले रहा है one by ten into half, यानी आधा उससे लेगा और आधा सी से लेगा, आधा ए से लेगा और आधा बी से ले रहा है सी। तो ए का रेशो हुआ one by ten into one by two, यानी आधा वन बाय ट्वेंटी इससे लेगा और वन बाय ट्वेंटी बी से लेगा। तो देखिए नीचे इनके Profit Sharing Ratio दिए टू बाय फाइव, जो इनका ओल्ड Profit Sharing Ratio था, माइनस कर देंगे वन बाय ट्वेंटी क्योंकि अब ये वन बाय ट्वेंटी लेगा, Eight minus one twenty, seven by twenty आ गया, कैलकुलेट किया तो। ये इसका रेशियो था बी का टू बाई फाइव, तो two by five minus one by twenty, ये भी आधा दे रहा है, वन बाई ट्वेंटी दे रहा है उसको, तो सेम सेवन बाई ट्वेंटी। अभी सी का शेयर इंक्रीज हो जाएगा, सी का पहले था वन बाई फाइव जो आपको यहाँ दिया हुआ है one by five, plus A ने दिया वन बाई ट्वेंटी और बी ने दिया वन बाई ट्वेंटी। अब हमने इसको कैलकुलेट किया, सॉल्व किया तो रेशियो आ गया सिक्स बाई ट्वेंटी। अभी ए बी सी के रेशियो देखिए seven by twenty, seven by twenty और सिक्स बाई ट्वेंटी दिए हुए हैं। नीचे देखिए सबके ट्वेंटी है, एल सी एम लेने की ज़रूरत नहीं है, यही आपका आंसर हो जाएगा seven is to seven is to six. तो इस तरह से आपका new Profit Sharing Ratio calculate किया जाएगा। तो आप स्टूडेंट्स जैसी रिक्वायरमेंट हो उसके हिसाब से आप यहाँ पर कैलकुलेट करते रहिए तो आपके आंसर्स आ जाएंगे। इस क्वेश्चन की हेल्प से मैं अभी क्वेश्चन नंबर फोर भेज रहा हूँ, आप उसको सॉल्व करने की कोशिश करिए, नहीं होता है तो बताइए, ठीक है। Thank you.